दर्शकों, मैं आपको आज दिनांक 12 अप्रैल 2024 वार शुक्रवार, हिंदी मास चैत्र शुक्ल पक्ष तिथि चतुर्थी, चौथा नव चैत्र नवरात्रि मतलब कि माँ भगवती जगदम्बा का तीसरा स्वरूप, ऋतु बसंत ऋतु, विक्रम संवत 2081 का राशिफल बताने जा रहा हूँ। आज नक्षत्र रोहिणी नक्षत्र, आज चंद्रमा वृषभ राशि में और सूर्य मीन राशि में रहेगा तथा राहु काल का समय आज प्रातः दस बजकर सैंतालीस सैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा, जो कि कोई भी शुभ कार्य करने के लिए अच्छा नहीं मानते हैं। राहु काल के समय कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। अभिजित मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर सत्ता सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा, जो कि किसी भी नए कार्य को प्रारंभ करने के लिए अति उत्तम वह शुभ माना जाता है। दर्शकों, मैं आपको राशिफल के अंत में बताने वाला हूं कि शुक्रवार के दिन घर से यात्रा के लिए निकलें तो क्या खाकर निकलें, जिससे कि आपकी यात्रा मंगलमय हो और आपका दिन शुभ हो। आज शुक्रवार के दिन कौन सी दिशा में यात्रा करें और कौन सी दिशा में यात्रा करने से बचें। शुक्रवार के दिन कौन सी देवी देवता व भगवान को पूजने की अधिक मान्यता है। शुक्रवार के दिन कौन सी वस्तु दान करें तथा पूजा करते समय कौन से रंग के वस्त्र पहनें एवं अपनी कार्य सिद्धि के लिए आज भगवान के सामने कौन से मंत्र का जाप करें एवं हम शुक्रवार का व्रत रखें तो व्रत में क्या खाएं और क्या नहीं खाएं। यह सब जानने के लिए आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें। और अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि अगले दिन राशिफल का नोटिफिकेशन आसानी से प्राप्त हो सके। दर्शकों, हम यह राशिफल का वीडियो अनेकों पंचांगों का संग्रह करके तथा राशि ज्योतिष शास्त्र के आधार पर राशिफल का वीडियो तैयार करते हैं। दर्शकों, आप अपना राशिफल सुनने के बाद हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए एक पॉजिटिव सकारात्मक कमेंट जरूर करें और हम आपके लिए ज्ञानवर्धक वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत करते रहेंगे। अब आगे बात करते हैं राशिफल के बारे में। लेकिन दर्शकों, राशिफल बताने से पहले आज थोड़ा सा प्रकाश चैत्र नवरात्रि के चौथे स्वरूप माँ कूष्मांडा के बारे में देते हैं। बाकी मैं कूष्मांडा के विषय पर अलग से हमने वीडियो अपने YouTube channel पर डाउनलोड की हुई है, लेकिन थोड़ा सा प्रकाश माँ भगवती के चौथे स्वरूप पर डालते हैं। माता कूष्मांडा कौन है? नवरात्रि के चौथे दिन देवी माँ को कूष्मांडा के रूप में पूजा जाता है। अपनी मंद हल्की हंसी के द्वारा अंड यानी ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण इस देवी को कूष्मांडा नाम से पुकारा जाता है। जब सृष्टि नहीं थी, चारों तरफ अंधकार ही अंधकार था, तब इस देवी ने अपने ईर्ष्यत हाथ से ब्रह्मांड की रचना की थी। यह कूष्मांडा की एक छोटी सी कथा है। आगे हमने विस्तृत रूप से वीडियो अपने YouTube channel पर डाउनलोड की हुई है।
तुला राशि, जिनके नाम का अक्षर रा ता से शुरू होता है, तुला राशि वालों के लिए आज पॉजिटिव क्या रहेगा? सकारात्मक। कोई कानूनी कार्रवाई चल रही है तो आज फैसला आपके पक्ष में आने की पूरी संभावना है। साथ ही किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति का सहयोग आपके कार्यों को और अधिक सुगम बनाएगा। अपने किसी खास मिशन को लेकर किए गए प्रयास सफल होंगे। नकारात्मक क्या रहेगा आज तुला राशि वालों के लिए? किसी नज़दीकी संबंधी के साथ मनमुटाव होने जैसी स्थिति बन रही है। बेहतर होगा कि घर के बुजुर्गों की सलाह से संबंधों को खराब होने से बचाएं। धर्म के नाम पर कोई आपको बेवकूफ़ बना सकता है, इसलिए सावधान रहें। व्यवसाय में क्या रहेगा? सरकारी सेवारत व्यक्तियों को अचानक ही कोई महत्वपूर्ण सूचना प्राप्त होगी। प्रमोशन भी हो सकता है। व्यावसायिक स्थल पर कुछ परिवर्तन करने जरूरत है। प्रॉपर्टी के बिजनेस में महत्वपूर्ण डील फाइनल हो सकती है। प्रेम संबंधों में घर परिवार का वातावरण सुखद हो रहेगा। किसी पुराने मित्र से अचानक ही मुलाकात हो सकती है जो कि आश्चर्यजनक रहेगी। आपका स्वास्थ्य में वर्तमान मौसम की वजह से कुछ शारीरिक परेशानियां रहेंगे। लापरवाही न बरतें, उचित इलाज लें। आपका भाग्यशाली रंग सफ़ेद है और भाग्यशाली अंक नौ है। अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों की, जिनके नाम का अक्षर ना या से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? किसी मुश्किल मुकाम को मेहनत और परिश्रम से हासिल कर लेंगे, इसलिए चुनौतियों से घबराएं नहीं, बल्कि उनका डटकर सामना करें। मानसिक और आत्म आत्मिक सुख शांति का अनुभव होगा। बच्चे अपनी पढ़ाई के प्रति एकाग्रचित रहेंगे। नकारात्मक क्या रहेगा? कोई पुराना विवाद दोबारा उभर सकता है। किसी भी तरह का लेन देन करते समय लापरवाही की वजह से नुकसान होने की आशंका है, इसलिए सावधान रहें। ऑनलाइन शॉपिंग आदि करते समय अपने बजट का भी ध्यान रखें, वरना महत्वपूर्ण गतिविधियां बाधित होंगी। व्यवसाय में व्यावसायिक कार्य प्रणाली यथावत रहेगी। आपकी उपस्थिति से अनुशासित व्यवस्था बनी रहेगी। किसी साथी का नकारात्मक रवैया कार्यस्थल के वातावरण को प्रभावित भी कर सकता है। शांतिपूर्ण तरीके से परिस्थितियों में सुधार लाएं। ऑफिस का माहौल उचित बना रहेगा। प्रेम संबंधों में जीवन साथी की सलाह व सहयोग आपके लिए लाभदायक रहेंगे। युवाओं की दोस्ती प्रेम संबंधों में तब्दील होगी। स्वास्थ्य में आत्मविश्वास बनाए रखना जरूरी है। तनाव और चिंता का प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक सात है। आगे हम बात करते हैं धनराशि की, जिनके नाम का पहला अक्षर ये धा फा भा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? प्रभावशाली लोगों से संपर्क बनेंगे तथा कार्यभार भी बढ़ेगा। नई जिम्मेदारियों को निभाने में सक्षम रहेंगे। विद्यार्थी सही दिशा में प्रयास करें तो बेहतरीन सफलता मिल सकती है। युवा वर्ग अपने भविष्य को लेकर ज़्यादा सक्रिय और गंभीर रहेंगे। नेगेटिव क्या रहेगा? बच्चों की समस्याओं को सुलझाने में उनका सहयोग करें। किसी पड़ोसी के साथ वाद विवाद जैसी स्थिति बन रही है। बेहतर होगा कि दूसरों के मामले में न उलझकर अपने कार्यों में ध्यान दें। जल्दबाजी में कोई फैसला लेना पछतावा भी दे सकता है। व्यवसाय में व्यवसायिक क्षेत्र पर अपनी उपस्थिति अनिवार्य रखें। कर्मचारियों और स्टाफ के सुझाव का खुले दिल से स्वागत करें। इससे कारोबार बढ़ाने की संभावना बनेगी। आप इसमें अपने सहयोगियों के साथ टीम वर्क में काम करें तो उचित रहेगा। प्रेम संबंधों में अपने प्रियजनों के साथ संबंधों में भावनात्मक मजबूती आएगी। प्रेम संबंध में सौहार्दपूर्ण रहेंगे। स्वास्थ्य में स्वास्थ्य अपनी क्षमता से अधिक कार्यभार न लें। शारीरिक और मानसिक रूप से कमजोर महसूस करेंगे। ध्यान और मेडिटेशन जरूर करें। आपका भाग्यशाली रंग लाल है और भाग्यशाली अंक पाँच है। अब हम बात करते हैं मकर राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर भो जा खा गा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? आज आज आप पूरी मेहनत व परिश्रम से हर एक कार्य को पूरा करने की योजना बना रहे हैं और आपकी लगन और मेहनत आपको उचित परिणाम भी हासिल करवाएगी। किसी नज़दीकी मित्र का सहयोग आपकी हिम्मत और हौसला बढ़ाएगा। mobile व ईमेल द्वारा शुभ समाचार प्राप्त होने की संभावना है। नकारात्मक क्या रहेगा आज आपके लिए? स्वार्थी मित्रों से दूरी बनाकर रखें। उनकी गलत सलाह आपको आपके लक्ष्य से भटका सकती है, जिसकी वजह से मन में मायूसी रहेगी। इसलिए बाहरी लोगों के व्यक्तित्व का मूल्यांकन करने के बाद भी उनसे संबंध बनाएं। व्यवसाय में कार्य क्षेत्र में अपनी उपस्थिति अनिवार्य रखना जरूरी है, क्योंकि व्यवसाय में आज ज़्यादा काम की अधिकता रहेगी। दूसरों की सलाह पर भी विचार करके सभी निर्णय लें। नौकरी में अपने काम का काम पर पूरा ध्यान रखें। किसी वजह से अधिकारियों से डांट फटकार सुननी पड़ सकती है। प्रेम संबंधों में परिवारजनों का सहयोग से अपने काम पर पूरा ध्यान दे पाएंगे, जिसकी वजह से आपको मानसिक शांति प्राप्त होगी। प्रेम संबंधों में अलगाव हो, अलगाव होने जैसी स्थिति बन सकती है। स्वास्थ्य में स्वास्थ्य में जो है आपका स्वास्थ्य अपने सभी कार्यों पर ध्यान न दे सकने की वजह से डिप्रेशन जैसी स्थिति महसूस करेंगे, परंतु ध्यान देंगे तो पता चलेगा कि इतनी गंभीर नहीं है, अपने व्यर्थ ही तनाव बना लिया हुआ है। आपका भाग्यशाली रंग केसरिया है और भाग्यशाली अंक एक है। अब हम बात करते हैं कुम्भ राशि की, जिनके नाम का पहला अक्षर गु, सा सा सा, दा, सा सवाल सा, सीटी, सा षटकोण, ये सब जो अक्षरों से शुरू होता है। उत्तम ग्रह गोचर बना हुआ है। रुचिपूर्ण कार्यों में बेहतरीन समय व्यतीत होगा। घर में उचित व्यवस्थाएं बनाए रखने की कोशिश कामयाब होगी। आपका आत्मविश्वास नई उम्मीद और आशाओं को जागृत करेगा। नकारात्मक क्या रहेगा आपके लिए आज? घर के बड़े लोगों का सम्मान करें। घर के रखरखाव संबंधी वस्तुओं की खरीदारी करते समय अपने बजट का नज़रअंदाज न करें। बच्चों के करियर और विवाह को लेकर चिंता रह सकती है, हालांकि समय अनुसार कार्य बनते जाएंगे। व्यवसाय में क्या रहेगा? व्यवसायिक गलतियों को बहुत ही व्यवस्थित व सुचारू रूप से करने की ज़रूरत है, वरना थोड़ी सी गलती भी फायदे को नुकसान में बदल सकती है। बहुत व्यस्तता रहेगी, मेहनत के मुताबिक नतीजे कुछ कम ही मिलेंगे। दाम्पत्य जीवन सुखद और प्रेमपूर्ण रहेगा। युवा वर्ग प्रेम प्रसंग में पड़कर अपने अध्ययन और करियर के साथ समझौता न करें। स्वास्थ्य में पैरों में दर्द और सूजन की समस्या रहेगी। काम के साथ साथ आराम भी करना जरूरी है। आपका भाग्यशाली रंग ऑरेंज है और भाग्यशाली अंक छः है। अब हम आगे बात करते हैं कुम्भ राशि के बारे में। कुम्भ राशि हमने बोल दी। आगे बात करते हैं मीन राशि के बारे में, जिनके नाम का अक्षर दी, चा, छा, झाझंडा, था से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा उनके लिए आज? स्थान परिवर्तन करने संबंधी प्लानिंग कर रहे हैं तो ग्रह स्थिति आपके लिए बहुत ही अनुकूल है। अगर आपने लेने की योजना बना रहे हैं तो अगर वाहन लेने की योजना बना रहे हैं तो उत्तम समय है। अचानक ही किसी अनजान व्यक्ति से मुलाकात आपके लिए फायदेमंद रहेगी। नेगेटिव क्या रहेगा आपके लिए आज? नेगेटिव, यह समय बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से व्यतीत करने का है। व्यर्थ के वाद विवाद से दूर रहें। कोई पैतृक संबंधी मसले को लेकर तनाव रह सकता है। आप भी शंकालु स्वभाव को बदलें और लचीपन ल, लली लचीलापन लेकर आएं। व्यवसाय में व्यवसायिक गतिविधियों पर आपका पूर्ण नियंत्रण रहेगा। कारोबार की योजनाओं को सीक्रेट रखें, कोई इनका फायदा उठा सकता है। नौकरी पेशा लोगों को भी आपस तथा सहयोगियों के बीच मान सम्मान व साख बनी रहेगी।
प्रेम संबंधों में जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर कहा सुनी होगी, अपने गुस्से पर काबू रखें। प्रेम संबंधों में नज़दीकियां आएंगी। स्वास्थ्य में डायबिटीज से परेशान लोग अपना विशेष ध्यान रखें। खान पान को भी संयमित रखना आवश्यक है। आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक एक है। शुक्रवार को घर से क्या खाकर निकलना चाहिए? शुक्रवार के दिन बाहर निकलने से पहले दही और चीनी खाकर निकलना चाहिए। ऐसा करने से हर कार्य सफलतापूर्वक हो जाता है। शुक्रवार के दिन कौन सी दिशा में यात्रा नहीं करनी चाहिए? ज्योतिष शास्त्र के और वास्तु के मुताबिक शुक्रवार के दिन पश्चिम और दक्षिण पश्चिम कोण में दिशाशूल माना जाता है। शुक्रवार को किसका व्रत करना चाहिए? शुक्रवार को हिंदू देवता कौन है? शुक्रवार दिन देवी माँ लक्ष्मी, महालक्ष्मी, संतोषी माँ और अन्नपूर्णेश्वरी और दुर्गा को समर्पित है। इस दिन मिठाइयाँ बांटी जाती हैं। व्रत रखने वाले भक्त रात में भोजन करना सुनिश्चित करते हैं। शुक्रवार या शुक्रवार शक्ति हिंदू धर्म में देवी माँ और शुक्र या शुक्र को समर्पित है। शुक्रवार को कौन सा मंत्र पढ़ना चाहिए? शुक्रवार के दिन मंत्र पढ़ना चाहिए, आप ध्यानपूर्वक सुने। ओम सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्वित मनस्यो मत्स्य प्रसादेन भविष्यति न संशय। ओम प्रसीद ओम श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। पुनः मैं इस मंत्र को पढ़ता हूँ। ओम सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्वितः मनुष्यो मत्स्य प्रसादेन भविष्यति न संशय। ओम प्रसीद ओम श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। इस दिन इस मंत्र को पढ़ना चाहिए माँ लक्ष्मी के लिए। और संतोषी माता के व्रत में शाम को क्या खाना चाहिए? शुक्रवार के दिन संतोषी माता का भी व्रत किया जाता है। संतोषी माता के व्रत में कौन कौन से फल खाने चाहिए? शुक्रवार व्रत के दौरान शाम के एक समय भोजन ग्रहण करना चाहिए। इस दिन खट्टे फल और सब्जी आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। आप फल, दूध, गुड़, चना और हलवा आदि का सेवन कर सकते हैं। शुक्रवार को कौन से कपड़े पहनने चाहिए? शुक्रवार का स्वामी ग्रह शुक्र है। शुक्र हल्के रंग रंगों जैसी हल्का नीला, हल्का गुलाबी या सफ़ेद से मेल खाता। शुक्रवार के दिन सफ़ेद, गुलाबी या नीले रंग के कपड़े पहनना महिलाओं और कलाकारों के लिए विशेष लाभकारी होता है, क्योंकि शुक्र एक स्त्री ग्रह है, इसीलिए यह प्रेम से जुड़ा है।
आगे शुक्रवार के दिन क्या दान करना चाहिए? सफ़ेद वस्त्र। शुक्रवार को माँ लक्ष्मी की विधिवत पूजा की जाती है। उनको उनकी पसंदीदा चीज़ें जैसे कमलगट्टा, लाल फूल, सफ़ेद मिठाइयाँ, खीर अर्पित किया जाता है। इसके बाद अगर आप सफ़ेद वस्त्र का दान करें तो यह बहुत शुभ माना जाता है। दही, शुक्रवार को दही का दान करना बहुत शुभ माना जाता है। इस तरह से शुक्रवार के कुछ नियम हैं। आगे भी है कि माँ लक्ष्मी को, लक्ष्मी जी को कौन सा फूल प्रिय है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार माँ लक्ष्मी को लाल रंग के गुड़हल का फूल अधिक प्रिय है। शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा में यह फूल चढ़ाना बहुत बहुत शुभ माना गया है। मान्यता है कि माँ लक्ष्मी को यह फूल अर्पित करने से वह प्रसन्न होती हैं और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। वहीं सफ़ेद कनेर का फूल भी माँ लक्ष्मी को बहुत पसंद है। इस तरह से शुक्रवार के उपाय हैं। दर्शकों, अगर आपने हमारी वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मतलब हमारे चैनल को, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर, कर लें और अपने मित्रों को और परिवारीजनों को इस वीडियो को शेयर करें। राधे राधे, जय श्री राधे।